हाई फ्रेंज चल यह स्टार्ट करते हैं मैं आपको दिखा दू यहाँ पे जो कोलकाता क्लेपोट आप देख रहे हैं हाप बेक लिटल स्मुकी में यह हमारा अभीका स्टॉक है इन्होंने वन केजी लिया है विदॉट बबल्स यह वन सेवेंटी रुपीज है और यहाँ पे कोलकाता क्लेपोट है विदॉट बबल्स इसमें बबल्स नहीं लगेगा लिटल स्मुकी हाप बेक में यह अंदर से पका हुआ स्टॉक है देखिए लिटल स्मुकी साइड से इतना स्मुकी होका बाकी हाप बेक्ट है यह क्रंची स्टॉक है विदॉट बबल्स जाएंगे यह 300 रुपीज है और यहां पे जो पार्सल आप देख रहे हैं यह भी विदार बबल सी जाएंगे सॉसर बगड़ा है इन्होंने स्मोकी में क्रंची में कच्छे बीटी नहीं दिया इस यह सॉसर का स्टॉक एकदम खतम हो गया है मुझे पता नहीं है कितना स्टॉक है कि ब्लैक और वाइट में क्यूब और उसके साथ उनका एक छोटा सा टाइनी पॉट सैंप्रल स्मोकी में तो यह जो पार्सल आप देख रहे हैं यह त्री केजी का है यह विदार बबल्स फाइव हंड़ेड रुपीज है अगर किसी को सेम पार्सल चाहिए आप और कर सकते हैं अब और यह ठुज़ने टाइनीयस दोनों सैंपल मांगा हैं तो एक ही हमने सैंपल दिया है वहैं टाइनियस तिससे भी छोटा है तो यह है ठीकेजी पार्सल विदाट बाबल्स यहाँ पे जो पार्सल आप देख हें यही सेम सॉसर से इसके साथ इन्होंने भी स्मोकी अंदर क्या होता है हमें भी पता नहीं चलता है तो यह है इनका 2 kg पार्सल उसके साथ नाकुम बंजब की मिट्टी क्रम्बल सैंपल यह 320 रुपिज बला पार्सल है घृत यह पे पार्सल है यह 3 kg कुलकटा कलेपोट है इसके साथ कुछ भी नहीं सैंपल हाँ यहां पे है नाक कुलकता क्लेपट 3 kg 400 में और 2 kg 300 में चलिए यहां पर कुछ पस्टोमाइज पार्सल है मैं दिखा दूं जैसे यह है एक पार्सल इन्होंने रैंडम लिया है लेकिन उसके इनको कच्छे मिट्टी भी चाहिए हाप बेग्ड भी चाहिए स्मोकी में पका हुआ भी चाहिए वह यह है स्मोकी में कच्छा स्टोम यह है हाप बेग्ड देख रहे हैं तो इनको तीनों टाइप का क्लेपट रैंडमनी मिक्स चाहिए और इन्होंने रैंडमनी मिक्स्टी लिया है और इनका पार्सल विदाउट बबल्स जाएंगे देख लीजे यह है उनका पार्सल 2 kg में कि जैसा भी हो रैंडमनी मिक्स्ट होगा तो आपको 320 में आज मिल जाएगा विदाउट बबल्स ठीक है यह विदाउट बबल्स है और यहाँ पर जो पार्सल आप देख रहे हैं यह सभी कस्टोमाइज पार्सल है जैसे यहाँ पर है ब्लैक चिप्स रोल कोलकाता क्लेप और बटर नकुमत और इनका कोई सैंपल नहीं है हम सभी को बोलते है कि सैंपल आप लोग थोड़ा एक साथ में लिखिए तो हमें दिखने में प्रॉब्लम नहीं होता है हम दे देते हैं लेकिन सैंपल आप लोग बहुत सारे सवाल करने के बाद लास्ट में लिख दीता है देख लीजे इसमें उन्होंने कॉमबो लिया है पंजाब की मिठी नाकुमत या ना पंजाब की मिठी स्लेट आइटेम सॉसर सब सब कुछ टू केजी में है बबस के साथ ही जाएगा यह सभी कस्टोमाइज पास्टल है मैं आपको कस्टोमाइज को बिना जो रैंडम ली इन्हों पूरा नॉन्समोक लिटीव स्मोके में लिया है देख लिए उन्होंने मैंने इनको कहा था कि आप मिनी में ले सकते हैं लिकिन इनको थोड़ा रोल कोलकाथा क्लेपोड भी चाहिए तो लास्ट में इसको एड़ किया गया है तो यह फाइफ केजी पार्सल जो रैं कि आ चाहिए तो छोटे ही ले सकते हैं मतलब आ कर चाहिए तो नहीं ले चाहिए आप चाहाए तो नहीं ले सकते क्योंकि रॉन्स्मोखे रोल रसी का खतम हो गया है रोल थोड़ा है फिर भी रसी तो लगभग खतम है तो आप चाहे तो 1 kg रोल 1 kg रसी बागी 3 kg आप मिनी पॉट मिक्स करके भी ले सकते तो भी प्राइज आपका 680 होगा लेकिन रोल रसी जिनको चाहिए उनको एक दो दिन पड़ेगा लेकिन और आपको अभी करना पड़ेगा और यहाँ पर है वही सॉसर जो 320 वाला है इन्होंने भी लिखी स्मोकी यह स्टॉक बहुत ही जा रहा है इतना सॉप्ट नर्थी है तो इन्होंने भी लिया है और उसके साथ उनका यह लंबे गले वाले पॉर्ट ऐसे सैं कर सकते है और रेटबिटई का क्लेप यह सब कुछ भी नहीं और समुक की में और शुकि में कच्चे मिट्टी में जिसमें भी हो सब मिल जाएगा लेकिन नौन्शुक की रोल रस्षी के लिए आपको एक-जो दिन पोड़ेगा तो आप और करके रख सकते है हम दो दिन यह बारा चाहिए वैसे स्टॉक आपको कर देंगे चाहिए मैं दूसरा पार्सल भी दिखाती हूं और थोड़ा ओहां यह पार्सल तो मैंने दिखाई नहीं यह भी एक कस्टोमाइज पार्सल है यह है पंजाची मित्ती है यहां पर माने केजी कोलकाता क्वाद पोट फैंद्स लिख में सबत्रल Approek अगर इसको पकेजल यहां नीकालते व्योंगग the disk डेख लिए फॉर्र लेयर्ज्र वल्र दिया है कि तो ये इल्ग है तो स्थाक आपको बहुत अच्छे से हमारे पास अभी मिल जाएगा लेक जोने दम लेयर्ज में हैं तो चलिए दूसरा पार्सल भी दिखाते हैं स्था । लर दिखाते कि ऑंजाब की मिट्टी है और कुछ क्लेपोट उन्होंने लिए है मतलब उनको कोई स्पेसिफिक कोई क्लेपोट उन्होंने कहा नहीं तो मैंने यहां पे एक बाल भी दिया है और यह उनका सैंपल है ब्लैक स्टोन का पीज यह पूरा वन केजी पार्सल है देखिए और यहां पे एक पार्सल है यह यहां पे भी हाफ रोस्टेड नाकुमठ है ब्लैक चिप्स वाइट चिप्स वाइट चिप्स हमारे पास खतम हो गया है और यह उनका सैंपल है तो यह सब भी पार्सल डिश्पैच हो जाएगा कल ही कल ही मतलब आज ठीक है और हमारे पास जो छोटे वाले पॉट है एवलेविल मैं दिखा दू यहां पे है देख लिजे यह सभी नॉन स्मोकी लिटल स्मोकी में है हाब बेग्ट बाला बस पॉट यह देख लिए अगर मैं टॉर्च ऑन कर दू त यह भी खतम हो रहा है दूसरा स्टॉक आ गया है मैंने दिखाया था कल वीडियो में यह देखिए और सौसर्स का स्टॉक इतना ही है खतम लगभग यह बनके आ जाएगा तो आपे ही मैं वीडियो डालूंगी और आप लोगों को दिखा दूंगी तो चलिए फ्रेंज बाब झाल झाल